सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको youtube का notification बंद करना तो आप कैसे बंद कर सकते हो, वो आज के इस video में बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहां पर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा देता हूँ।
सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको youtube का notification बंद करना तो कैसे बंद कर सकते हो। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर आना है और यहाँ पर आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको आना होगा, एक ऑप्शन मिलता है जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर notification एंड स्टेटस बार का, ये देख सकते हो notification एंड स्टेटस बार, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको आना है ऐप notification मैनेजमेंट के अंदर और उसके बाद फिर अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको youtube को ओपन करना है। कहाँ पर है आपका youtube, तो आप यहाँ पर youtube को ढूंढ लीजिए। तो यहाँ पर जैसे कि मैं youtube को देखता हूँ कहाँ पर है हमारा youtube एप्लीकेशन, तो ये देख सकते हो जैसे कि ये रहा youtube, तो हम इसके अंदर आएंगे और यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो जो फ्लोटिंग notification होता है जो आपको यहाँ पर दिखाया जाता है यहाँ पर इस तरीके से, जिसमें कि आपको दिखाया जाता है कि इसने सब्सक्राइब मतलब इसने वीडियो अपलोड किया, जैसे किसी भी चैनल की तरफ से आ गया, फिर किसी का आपने comment किया था वहाँ पर अगर किसी ने रिप्लाई किया है तो उसका भी आपको notification दिखता है, तो उसका आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके बाद एक लॉक स्क्रीन पे भी दिखता रहता है कि इस बंदे ने आपको लाइक किया या फिर इस comment का रिप्लाई वगैरह है जो भी है वो आपको यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर भी notification दिखता है। और आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आप अलग-अलग नोटिफिकेशंस को बंद कर सकते हो। जैसे कि अगर आपका भी कोई चैनल है वगैरह है तो अगर आप उसको कोई बंदा सब्सक्राइब करते हो तो अगर आपको उसका notification आता है तो उसको आप बंद कर सकते हो। लाइव स्ट्रीम, अगर कोई बंदा लाइव स्ट्रीम करता है जिसका आपने चैनल सब्सक्राइब किया है, अगर वो जैसे लाइव स्ट्रीम करता है उसका notification आएगा। comment का रिप्लाई आएगा जब भी, मान लीजिए अगर आपने किसी को comment किया, अगर उसका वेट कर रहे हो रिप्लाई का, तो अगर वो जब भी रिप्लाई करेगा तो उसका आपको notification देखने के लिए मिलेगा। रिकमेंडेड वीडियोस का देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप बंद करना तो बंद कर सकते हो। इसी तरीके से यहाँ पर अलग-अलग सेटिंग्स आपका है और यहाँ पर से डाउनलोड का notification हो गया, अपलोड का notification, जर्नल का notification, इस तरीके से यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग्स है। और अगर आप यहाँ से इसको बंद कर देते हो तो इससे क्या होगा कि पूरे youtube का बंद हो जाएगा। आप चाहे कोई सब्सक्राइब करे, कोई भी comment करे, कुछ भी करे, आपको कोई notifications नहीं आने वाला है youtube की तरफ से, यहाँ से अगर आप बंद कर देते हो। तो आज के इस video में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ यार इस वीडियो को comment करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा है।